आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hi students, आज हम इस वीडियो के अंदर क्लास सेवेंथ की poem Dad and the cat and the tree करेंगे। अब इसमें तीन चीज़ें हैं। किस किस के ऊपर ये पोएम डिपेंड है? डैडी, कैट और ट्री। ये तीन चीज़ों के ऊपर ये स्टोरी जो है वो पोएम की चलेगी। So have you ever seen a cat climbing a tree? क्या आपने कभी किसी कैट को देखा है पेड़ पे चढ़ते हुए? Sometimes a cat may climb too high and get stuck in the tree. बहुत सी बार क्या होता है कि जो एक बिल्ली होती है ना, वो पेड़ पे इतना ज़्यादा ऊपर चढ़ जाती है कि वो वहाँ पे फंस जाती है। The poor thing can't come down without help. और वो बेचारी जो बिल्ली है छोटी सी, वो मतलब कि नीचे नहीं आ सकती बिना किसी मदद के। How would you help it? अब आप उसकी मदद कैसे करोगे? Surely not like dad in the poem, कि जिस तरीके से जो डैड हैं वो इस पोएम में हेल्प करते हैं उस तरीके से तो आप पक्का ही नहीं करोगे। Is dad a good climber? क्या आपके जो पापा है वो एक अच्छे क्लाइंबर हैं? क्लाइंबर क्या होते हैं? जो चीज़ों पे चढ़ते हैं, जैसे माउंटेन क्लाइंबिंग होती है, तो क्या वो एक अच्छे क्लाइंबर हैं? What were his plans? उनके क्या क्या प्लान्स होंगे? Read the poem to find out. अब चलिए पोएम पढ़ते हैं ये सारी चीज़ों का पता लगाने के लिए। सबसे पहले उन्होंने ऐसा बोला कि श्योरली आप जो इस तरीके से पोएम में जो डैड है उसके तरीके से तो आप उसे नीचे नहीं उतारोगे, तो शायद कुछ फनी हुआ होगा इस पोएम में, तभी वो ऐसा बोल रहे हैं। So let's start the poem. This morning a cat got stuck in a tree. Dad said, right, just leave it to me. अब आज सुबह क्या हुआ कि एक जो बिल्ली थी वो एक ट्री है उस पर फंस गई। यहाँ पे हम देख सकते हैं इस तरीके से, स्टक मीन्स फंस जाना। तो डैड बोलते हैं कि ठीक है ठीक है, कोई बात नहीं, ये जो सारी चीज़ें ये मेरे ऊपर छोड़ दो, मैं संभाल लूँगा। The tree was the tree was wobbly, the tree was tall. Mum said for goodness sake don't fall. अब वो जो ट्री था वो बहुत ज़्यादा वॉबली था, हिल रहा था बहुत ज़्यादा, और वो बहुत लंबा भी था। तो मॉम ने क्या किया, भगवान के लिए मतलब कि तुम गिर मत जाना, सेक डोंट फॉल, गिर मत जाना। Fall scoffed dad, a climber like me, child's play this is, you wait and see. अब डैडी जो है वो यहाँ पे कहते हैं क्या गिर जाऊंगा? <laughs> स्कॉफ्ड मीन्स ऐसे, मेरे जैसा क्लाइंबर गिर नहीं सकता है, ये मेरे लिए बच्चों का खेल है। चाइल्ड्स प्ले मीन्स बच्चों का खेल है, तुम सिर्फ वेट करो और देखो। He got out the ladder from the garden shed. It slipped, he landed in the flower bed. अब उन्होंने क्या किया कि वो एक सीढ़ी लेके आ गए शेड में से। शेड बताया है आपको कि एक ऐसा जगह होती है घर से थोड़ी सी दूरी पे जहाँ हम जैसे टूल्स रखने के लिए, व्हीकल्स रखने के लिए, एनिमल्स को रखने के लिए वो जगह बनाई जाती है एक स्टोरेज के टाइप से। तो वहाँ से वो अपनी लैडर लेके आते हैं। तो वो बाई चांस क्या होता है, वो लैडर वो चढ़ते हैं उसके ऊपर और वो लैडर स्लिप हो जाती है और वो नीचे जो फ्लावर बेड होता है फूलों से बिछा हुआ, जैसे ग्रास ही ग्रास होती है गार्डन के अंदर, गिर जाते हैं।
Never mind said dad brushing the dirt off his hair and his face and his trousers and his shirt. अब उसके पापा ने इतना बड़ा बोला होता है कि अरे, ये तो बच्चों का खेल है, यहाँ पे क्या होता है, वो गिर जाते हैं। तो कहते हैं, अरे, कोई बात नहीं। वो अपनी सारी धूल झाड़ रहे होते हैं ब्रशिंग the dirt में सारी धूल झाड़ रहे होते हैं जो उनके बालों में, उनके फेस पे, उनकी पैंट्स पे और उनकी शर्ट पे लगी होती है। Will try plan B stand out of the way mum said don't fall again okay तो वो यहाँ पे बोलते हैं कि अब मैं प्लान बी का यूज़ करूँगा, मेरे रास्ते से दूर हट जाओ। तो मॉम कहती है प्लीज़ तुम वापस से गिर मत जाना okay fall again said dad funny joke then he swung himself up on a branch it broke अब उन्होंने क्या किया, दूसरा जो तरीका है वो अपनाया और उन्होंने क्या किया कि एक जो डाली होती है तो कहते हैं फॉल अगेन मैं वापस से गिर जाऊँगा। हाँ हाँ अच्छा अच्छा मज़ाक है। पर उन्होंने फिर क्या किया कि एक डाली होती है उसके ऊपर वो झूलने लग गए स्वंग मीन्स लटक गए ऐसे, और वो डाली बाई चांस टूट जाती है। वो वापस से बेचारे नीचे गिर जाते हैं। Dad landed wallop back on the deck. Mum said stop it, you'll break your neck. Landed wallop means वो नीचे गिरते हैं। वलूप होता है एक थड की आवाज़ जो आती है ना, जैसे वो नीचे गिरते हैं तो वैसी एक आवाज़ आती है और वो नीचे गिरने की उनके और वापस से वो डेक पे नीचे गिर जाते हैं। मॉम कहती है स्टॉप it, रुक जाओ, तुम अपनी जो गर्दन है वो तुड़वा लोगे। Rubbish said dad, now we will try plan C, easy as winking to a climber like me. अब वो कह रहा है कि हाँ, पागल हो तुम, रबिश, अब हम प्लान सी ट्राई करेंगे। और वो तो इतना इजी है कि एक जैसे आंख मारने जैसा, विंक मीन्स आंख मारने के जैसा, और वो भी मेरे क्लाइंबर के, मतलब मेरे जैसे इतने बड़े क्लाइंबर के लिए ये बहुत ज़्यादा ईजी है। अब वो क्या करते हैं, then he climbed up high on the garden wall, guess what, he didn't fall. अब वो क्या करते हैं कि गार्डन की ये जो दीवार है ना, इसके ऊपर से चढ़ के और पेड़ के ऊपर चढ़ जाते हैं, और फिर पता है क्या होता है, वो नहीं गिरते हैं। He gave a great leap and he landed flat in the crook of the tree trunk right on the cat. अब वो क्या कहते हैं, एक बहुत ही अच्छी लीप लेते हैं, जैसे हम किसी चीज़ के ऊपर छलांग मारते हैं तो वो जो बीच का पोर्शन होता है ना, लीप लेते हैं, तो एक बहुत तगड़ी लीप लेते हैं वो, और इस पेड़ के ऊपर यहाँ पे फंस जाते हैं। और जो crook of the tree, crook of the tree trunk means ये जो ट्री ट्रंक का क्रूक है, ये जो बीच का एरिया है, यहाँ पे वो फंस जाते हैं और यहाँ पे वो कैट फंसी हुई होती है। The cat gave a yell and sprang to the ground, pleased as Punch to be safe and sound. जो कैट होती है वो एकदम से चिल्लाती है जोर से, येल मीन्स चिल्लाना, और स्प्रैंग ऑन द ग्राउंड मतलब ज़मीन के ऊपर कूद जाती है। Pleased as Punch to be safe and sound, और वो इतनी आसानी से वो कूद जाती है और बिल्कुल सेफ होती है और बिल्कुल आवाज़ नहीं होती। So it's smiling and smirking, smug as can be, but poor old dad's still stuck up the tree. अब यहाँ पे क्या होता है, वो तो बच गई जो कैट है, तो पर यहाँ पे जो डैड है वो वहीं पे फंसे हुए रह गए हैं। स्माइलिंग और स्मर्किंग का मीन्स यहाँ पे यही है कि वो बहुत ही एक खिसियानी सी हंसी नहीं हंसते, मूर्खता वाली या फिर बहुत अजीब सी नखरे वाली सी हंसी हंसती हैं। और स्मक का मतलब होता है कि सेल्फ सेटिस्फैक्शन हम कह सकते हैं या प्राउड कह सकते हैं या बहुत ही ब्यूटीफुल भी हम कह सकते हैं। तो वो एक तरह की हंसी हंसती है। पर हमारे जो डैड होते हैं वो अभी भी ट्री के ऊपर स्टक रहते हैं। <laughs> वो उतारने तो कैट को गए थे, बट एट the end क्या होता है, उनके सारे प्लान्स फेल हो जाते हैं और जब ये लास्ट प्लान वो अपना अप्लाई करते हैं तो वो खुद उसके ऊपर फंसे हुए रह जाते हैं। सो, ये जो पोम है वो किट राइट ने लिखी थी। बहुत ही सिंपल सी स्टोरी बताई है, एक इंसिडेंट जो है वो उन्होंने पोम के थ्रू हमारे सामने रखा है। So I hope you like the video. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।